असलाम अलेकुम दोस्तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम Avast Company के एक प्रोडेक्ट Avast Wi-Fi Finder Application का रिव्यू करने जा रहे हैं दोस्तो यकीन कीजिएगा आपको Wi-Fi से रेलेटिड अप्लिकेशन तमाम की तमाम अप्लिकेशन जो Play Store में मिलती है ये अप्लिकेशन दोस्तो उन तमाम अप्लिकेशन से बिखतर रहेगी या फिर आप इस अप्लिकेशन को उन तमाम अप्लिकेशन से एक जबरदस्त अप्लिकेशन भी कह सकते हैं दोस्तो अगर इस अप्लिकेशन की comments की बात की जाए तो दोस्तो अवराल आपको जो इस application में comments मिलते हैं या फिर इस application के बारे में जो comments रहे हैं वो दोस्तो यकीन कीज़ेगा काफी कमाल के comments रहे हैं अगर मैं आपको यहाँ पर अपनी राय भी देता चलो हो भी दोस्तो यही है कि यह application सच में काफी कमाल की application है ज very nice app good, trying दोस्तो सच में ये application काफी कमाल की application है तो आईए हम इस application को open करके देखने के इस application में हमें कौन-कौन सी चीज़े देखने में मिल सकती है या फिर इस application से हम किस तरह से फायदा उठा सकते हैं अगर दोस्तो इस application का हम open करते हैं तो ये application हमें कुछ इस तरह से देखने में मिल सकती है इस application में दोस्तो हमें सबसे पहले जो option मिलती है वो मिलती है speed test की तो आईए हम यहाँ पर अपनी speed को test करते हैं कि हमारे पास हमारी speed कितनी आ रही है आपको यहाँ पर यह application आपकी downloading speed और uploading speed दोनों के बारे में यहाँ पर बताएगी जैसे के आप कुछ यहाँ पर देख सकते हैं तो दोस्तो जैसे के मेरे पास 5.6 MBPS paid downloading आ रही है और 3.6 MBPS uploading आ रही है इसी के साथ दोस्तो हमें option मिलती है more की अगर हम इसके उपर click करते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से options मिलेगी सबसे पहले आप अपनी wifi security को check कर सकते हैं अगर मैं इसके उपर click करता हूँ तो दोस्तो जैसा के आप यहाँ पर देख पाएंगे के आप इसी application में यह भी जान पाएंगे क्या आपके wifi पर किसी ने कोई attack तो नहीं किया आपका wifi protected है के नहीं है आपके router का जो wifi password है वो strong है या फिर नहीं और आपका router भी protected है के नहीं तो दोस्तो जैसा के आप यहाँ पर देख चकते हैं के इन तमाम issue से मेरा wifi router safe है इसके बाद दोस्तो हमें यहाँ पर option मिलती है wifi share की अगर हम इसके उपर क्लिक करते हैं तो आप यहाँ से अपने wifi को share भी कर पाएंगे आप जो wifi map है उसी के उपर अपने wifi को share कर पाएंगे ऐसा नहीं है कि आप अपने wifi को किसी दूसरे mobile के साथ connect कर पाएं अगर हम इस continue बटन पर क्लिक करते हैं तो यहाँ दोस्तो हम से हमारा wifi का password मांगा जाएगा जिस wifi password के जरीए मैं अभी अपने router के साथ connect हूँ तो दोस्तो अगर मैं यहाँ पर अपना wifi password एंटर करता हूँ तो हमारे पास यहाँ पर wifi password एंटर करने के बाद एक option चरोगी connect and share अगर हम इस बटन पर क्लिक करते हैं तो दोस्तो मैं यहाँ से अपने wifi को wifi map पर share कर पाऊँगा ताके कोई भी user अगर मेरे आसपास है तो मैं चाहता हूँ कि मेरा wifi को यूज करना चाहे तो वो इस जगा आकर इस wifi को यूज कर सकता है जैसा के आप यहाँ पर देख सकते है तो दोस्तों यहाँ पर बस मैंने ही अपने wifi password को share नहीं किया अगर आप किसी भी ऐसे wifi map पर आए जो के proper आपको सही से बताता हो तो आप यहाँ पर देख पाएंगे के आपकी location के आसपास बहुत से users ने अपने wifi को share किया होता है जैसा के खुद आप यहाँ पर देख सकते है कि गुजरावाला शहर में किस कदर wifi को wifi map पर share किया जा सुका है और दोस्तों बस यही नहीं यह application आपको यह भी बताएगा कि आपका wifi जो आपके शहर में है वो आपके mobile से कितना दूर है तो आपको बताएगा कि आपके router के साथ कितनी devices connect है जैसा कि आप खुद यहाँ पर देख सकते है इस वक्त मेरे router के साथ total 4 devices connect है और फिर इसके बाद हमें option मिलती है network detail अगर हम इसके ओपर click करते है तो दोस्तो आप यहाँ पर अपने wifi network की पूरी detail जान पाएंगे कि आपके wifi की speed कितनी है आप यहाँ से test कर पाएंगे और क्या आपका wifi safe है या नहीं है इसमें किसी किसम का कोई issue तो नहीं है वो भी आप यहीं पर check कर सकते है और इसके बाद दोस्तो आपको wifi network detail मिलती है आपका IP address, आपका Mac address, आपका channel और आपकी security किया है और आपके पास signal strength कितनी आ रही है link speed और frequency वगएरा आप सब भी यहाँ पर देख पाएंगे और इसके बाद दोस्तों में option मिलती है open hotspot are not secure कि अगर आप अपने mobile का hotspot open करते हैं तो वो secure नहीं है अगर आप secure बनाना चाहते हैं तो आप इस VPN का इस्तवाल कर सकते हैं और public browsing के लिए आप अपने network को secure कर सकते हैं अगर मैं secure me button पर click करता हूं तो मैं यहाँ पर Google Play में Avast के ही एक product VPN proxy by Avast secure line पर चला जाता हूं यहाँ से मैं इस application को download करने के बाद अपने mobile के hotspot को secure कर पाऊंगा इसके बाद दोस्तों में यहाँ option मिलती है forget network मैं यहाँ पर click करके अपने wifi से disconnect हो जाऊंगा जो मैं अभी नहीं चाहता और इसके बाद दोस्तों आपको फिर से वो ही option मिलती है forget network अब more option के बाद दोस्तों आपको इस application के home page पर जो चीज़े देखने में मिलती है तो दोस्तों वो first पर चीज़ आती है in range अगर मैं इसके उपर click करता हूं तो आप यहाँ से यह जान पाएंगे कि आपकी range में कौन-कौन से wifi connection मजूद है available पर दोस्तों यह वो तमाम wifi connection शो करेगा जिनके साथ हमारा already connection है और इसके बाद दोस्तों आपको password protected में वो wifi नजर आ रहे होंगे जिनको connect करने के लिए मुझे एक password की जरूरत है और फिर दोस्तों इसके बाद हमें जो option मिलती है वो मिलती है in walking distance अगर मैं इसके उपर click करता हूँ तो यह आपको यहाँ पर बताएगा कि wifi map पर जिन जिन लोगों ने अपने wifi को share किया है वो आप लोगों से कितना दूर है जैसा के आप यहाँ पर देख सकते हैं के हम यहाँ मुगल पर click करते हैं तो हमारे पास यहाँ पर चंग option show होती है navigate to wifi, show on map के आप map पर भी इसको देख सकते हैं और network detail और report problem अगरा तो अगर हम navigate to wifi पर click करते हैं तो हम चले जाते हैं google map में तो हम यहाँ पर यह जान पाएंगे के यह wifi हमारे मुबाइल से कितना दूरी पर है और यह आपको direct सही से बताएगा के आपको यहाँ पर जाने के लिए कितना time लग सकता है जैसा के आप यहाँ नीचे देख सकते हैं के आपको इस wifi तक जाने के लिए 3 मिन्ट लग सकते हैं और यह wifi आप से 210 मीटर दूरी पर है और आप यहाँ पर शो होने वाले तमाम के तमाम wifi के बारे में जान सकते हैं के यह wifi आपके मुबाइल से कितना दूर है इसके बाद दोस्तों tools में हमें option मिलती है वो connected to tender जो के मेरे router का नाम tender है अगर मैं इस find devices पर click करता हूँ तो यह application मुझे यह भी बताएगा के मेरे router के साथ कितनी devices connected हैं जैसा के आप यहाँ पर देख सकते हैं और इस चीज़ के बारे में शायद के मैं आपको पहले बता चुका हूँ और फिर इसके बाद हमें option मिलती है kill background apps के आपके mobile के background पर जो भी application रन कर रही है आप उनको यहाँ से खत्म कर पाएंगे अगर मैं इस kill apps now पर click करता हूँ तो मैं यहाँ से तमाम की तमाम उन साथ application को रोप पाँँगा जो के मेरे mobile के background में चल रही थी और फिर इसके बाद दोस्तों हमें यहाँ पर option मिलती है Avast family यह दोस्तों Avast की वो तमाम की तमाम product है जो के Android के लिए बनाई गई है अगर हम इन में से किसी भी product पर click करते हैं फिर हम आप से इस product को download कर सकते हैं जैसे के मैं अगर password पर click करता हूँ तो मैं यहाँ पर Google Play में Avast password पर चला जाता हूँ जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हैं और इसके बाद दोस्तों हमें इस application के नीचे कुछ और option मजीद देखने में मिलती है जैसे के इस वक्त हम wifi पर मजूद है मतलब के इस application के home page पर अगर हम यहाँ map पर click करते हैं तो हम यहाँ से map के जरीए उन तमाम wifi को देख पाएंगे जो इस वक्त इस wifi map पर share की जा चुकी है इसके बाद दोस्तों हमें option मिलती है offline की अगर हम इसके उपर click करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर दुनिया भर के तमाम मुमालिक शो होने वाले हैं आप यहाँ से किसी भी मुल्क को offline कर सकते हैं जैसे के मैंने यहाँ पर पाकिस्तान को offline कर रखा है कि अगर मेरे mobile के साथ internet connection ना भी हो तो यह application मुझे तब भी बताएगा कि जो wifi map पर share किया गया है वो हमसे कितना दूर है और इसके बाद दोस्तों हमें फिर option मिलती है tools की अगर हम इसके उपर click करते हैं तो हम यहाँ पर इस application का version दे सकते हैं और उसी के बाद हम यहीं से इस application को rating भी दे सकते हैं और इस app की notification setting भी कर सकते हैं इस application के बारे में अगर आप मज़ीद help लेना चाहें तो आप यहाँ से help भी ले सकते हैं आप अपना feedback भी दे सकते हैं कि आपको यह application कैसी लगी और फिर आपको यहाँ पर setting की option भी मिलती है जो आप अपनी merger के मताबिक change कर सकते हैं वरना default ही रहने दीजिए वो ही आपके लिए बेखतर है तो दोस्तो यह थी आज की हमारी वीडियो के Avast Wi-Fi Finder में आपको क्या कुछ चीज़े देखने में मिलती है यकिनां दोस्तो आपको यह वीडियो काफी पसंद आई होगी अगर दोस्तो आज की हमारी वीडियो आपको पसंद आई है मैंने प्ले स्टोर में दे गई वाई-फाई स्रेलेटिट तमाम की तमाम एप्लिकेशन की एक लिस्ट बनाई है जिनके मैं वीडियो बनाके आपके सामने पेश करने वाला हूँ इसी चैनल पर अगर दोस्तो आप उन में से किसी भी कोई भी वीडियो मिस नहीं करना चाहते हैं तो दोस्तो आप इस वीडियो के नीचे दिए गए लैडिकलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना मत भूलिए साथ ही साथ दोस्तो आप वैल आईकान पर प्रेस कर लीजिए इससे दोस्तो होगा ये कि मैं अपने इस सैनल पर कोई भी नई वीडियो अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन दोस्तो डारेक्ट आपके मुबाइल पर शोग कर दिये जाएगा और दोस्तो आप ये किम कीजिए हमारी कोई भी नई वीडियो में इस नहीं कर पाएंगे तो दोस्तो फिर मिलते हैं अगली एक नई वीडियो में अल्ला हाफिज